कर रहे हैं हम लोग अपने अपने दिश्टिकों से सही हैं शेव सच मुझ में क्या है यह तो शेव ही बता सकता है दूसरा कूल कैसे बता रहे है आज तक जो शेव की परिकार्पना की गई है वह इंश्वर के रूप में की गई है कर वह ल् visualsege गह करण के लिए है और हमारे आपके हाह इसका चलंग भी है प्रचलंग वह है कुछ आंप अपने हाँ इस्तिमाल करते हैं जो मांतर शेव के लिए इस्तिमाल करते हैं जैसे महा का गए किए देवता के लिए किसी देवी किरी इस शब्द का फुरोग आप नहीं करेए। महाकाल कर ऑर्धी आप सममझतर जाते हैं शुलकिवाutzने की अर्धनालिय्श्वात। जैसे कोई बोलता है कि अर्धनाली इश्वर सामान्य बुद्धी वारा भूद जाता है कि ये महादेव के बारे में बोलता है किसी दूसरे भर्वान की दूसरे देवता की कल्प्रा नहीं उसके दिमान महाती जैसे कोई बोलता है कि महादेव का मंत जरू रोगा शेव से संबंधित मंत इन शब्दों का आर्थ देखिए तो जैना इन शब्दों के आर्थ पर देखिए गार तो ये सारे सारे शब्द इश्वर की व्याठ्या है इश्वर के लिए फुल्यूप्त होती है महाकाल महाकाल कर से लगाएए महाकाल का मनी अकाल है ना अकाल तक अ महाकाल का मनी वह सत्ता जो काल से परे हो सब्सक्राइब यहां काल लागु नहीं होता है समय कब लागु होता है जब कोई चीज बनती है वो दिमाग में बनी या वास्ताव में बनी बहुतिक रूप से जब कोई चीज बनेगी जैस च्छोण बनेगी अब उसकी गणना होगी समय प्रारम वहो गया हो उसका उसकी उत्पत्ती की तिधी अपने धारित हो गई डेट ऑफ मैनिफेक्ट्रिंग कोई चीज बनी ही नहीं नहीं दिमाग में बनी नहीं बहुतिक रूप से बनी बनी ही नहीं समय लगुए नहीं हो सकता बनी नहीं क्या स्थिक्राइभ को क्या है कि वह शक्ताट जोसरी इटे जेसे पने घी तो समय लगूँए परे जब कोई जिस बनेगी तो समय लागव होगा, कहा गया कि यह तो महाकार है, यानि महाकार है, टाइम के बॉस है, कला काल के अधिस्था थाता है, काल इंपर लगता ही नहीं है, यानि कुछ बना ही नहीं है, तब भी वो है, कुछ भी स्रिस्थ संसार में नहीं है, ना आकाशन हवा है, ना पानी है, आगे, कुछ भी स्रिस्थ नहीं हुआ है, परमाध्मा ने अपने ख्याल में, अपने इच्छा में इसको लाया ही नहीं, कि एक मैं बहुत हो जाओ, तब भी वो सकता है, इश्वर है, देखे शेव की परिकल्पना, महाकाल शब्र के संभोधन से प्रमाणित होता है, कि शेव की परिकल्पना, इश्वर की परिकल्पना है, बार्मात्मा की परमसत्ता की परिकल्पना है, गृतुन्या है, यहां हची जो बनी है, खतम होता है, टूट जया है, उत्पत्ति, इस्तिति और ले, का प्रतिपल चल रहा है उच्पत्य भी हो रही है और विनाश्विय हो रहा है लेगे कहा कि शोग को मिर्तुन्जे हैं विर्थू पर उनको जय प्राप्त है इस संसार में कुछ भी स्रीष्ट होगा तो वो मौत को जाएगा वो हतम होगा का की मिर्तुन्जे हैं यह तो मौत पर इनको वीजय अप्राप्त है यानि फेड़े स्रेश्ठी के पहले कदे़्टा का है है जाए घंट फ्रीश्टी बहूते हैं तो तोटेगी महाकाल गौ इश्वएकार, मृतुम्ज्य जी गौन इश्वएकार, आप टोग किसि के लिए करते हैं, कुसी के लिए करते हैं, जैसे कोई बोलता है महामर्तुम्ज्य मंत्र का जब करना है, तुड़त आप समझ जाते हैं, जरूर्व महादेव समझ लाटे, जैसे कोई महाकाल कोलता है आप तुरत संब्दा जैसे कोई बोलेगा अर्धनार इश्वर चलिए अर्धनार इश्वर कमनी गया हुआ अर्धनार इश्वर आपके दिमाग में आता है श्वर यह बईभाशत हो इश्वर इसक्रेय से अन्यियक व्यों आपके जो श्रेव करते वह लिए लेकिन उंसका अर्धंड़ा होता है इश्वर की घा만र क्या क्या है महादेश महादेव क्या है इश्वर की समस्त शक्तियों का स्हस्ताम प्रकटि डरन ब यह पर ताधर कल आरा पर भारत पर समय कि यह क्या प्रखलपना एंश्वरा की समस्तु सट्रेयों का सिर्फटर्ण हना रहें रहें कि सब्सक्राइए सब्सक्राइब कि दो महाला दानिया इसलिए ठीडर है अम ह subscription से mesmo intéξivenessali एह उतना ले सकते हैं उतना नहीं नहीं सकता गरपर इशोट की समस्त शक्तियों का सिरस्जटम परगटी करानगे परिकल्पना है शिव कि कहते हैं नी सव्ऺ सी बुरू कि बात चलेगी तो शिव शिव कुड़ होगे महागुरु वहोगक हागत ओक होगे इसलिए कि वही इश्वर गुरु में वही इश्वर सरिस्थव करता ह्ज cultivation और जब इश्वर के विए शुषट का प्रयोग हुआ है तो जैसे शुषश्ट क्लोग कर किया GRU को होता है जब पीचे तीरेखा खिचिएगा सहने अवलोगन करिएगा पीचे जाईएगा तो देखिएगा कि गुरु तो ईश्वर सभा को नहीं सकता है। इसलिए कर दिया क्या है? शुरु जटत्के गुरु हैं, विश्व गुरु हैं, महागुरु हैं, गुराधिपति हैं, गुरुवों के गुरु हैं। अमोबन शेव के उपादिवार पुना है। एक महादेव का चेरा हुआ है। बहुत पहले गुर्वाशा। कहानियों मेहती प्रोधी थे। गुर्वाशा एक परंपरा है। एक रक्ति विशेंस नहीं थे। वो शेयव गुर्वाशा काते हैं वो शेय differences लिख रहे। बाजार में कम हैं नहीं मिलती है। शेयव गुर्वाशा की इस गब फूर्वाशा के बीश्वाशा के अपनी स्थी। जotion को जsm Spiel जान गोंता है। ग॥ो बाख्याय गया है। इस श्यूगुरु क्या है? दुरुवासा लिख रहे हैं कि श्यूगुरु क्या है? इस बेलबट क्या है? इस पानी क्या है? इस आसन क्या है? अरे सौब तो महादेवे ना हैं दुरुवासा अंत्र लिखते हैं कि आप तो वहीन है, शिव गुरु भी वही है, बेलकत्र भी वही है, पानी भी वही है, आसन भी वही है, सब कुछ भी है. तो अम उमार शिव परिकल्पना यही है. वैसे हम आप भी जो करते हैं सही परिकल्पना तो हो रही सकती, वही ही जो कि वही है, बार शिव परिकल्पना यही हम लोग भी जो बोल रहे है, यही सब कुछ बोल रहे है. आगे तो मिशह में चलते हैं, वाशी जी ने हाथ वो टॉपिक दे दिया. सरावन fisti आरा थना अजयर ओ सरावन में शिक आरा थना अजयर भावर जापर अजयर शिप्लिन जो तरी senti on नियरेखिया है क्या। हमारे देश हेड़ Спष्री परिकल्पने तो चली आया है, समय के दौर से, समय के अंतराल से, कुछ लोगों ने इसको बहुत अच्छा माना है, कुछ लोगों ने खराब माना है, इसलिए जब रैदिक काल आया था, तो शेव को रुद्र कहा गया, रुद्र भी कहा गया, महारुद्र भी कहा गया, शेव सब्ध भाग में प्रयोग हुआ है, शेव सब्ध का रत होता है कल्यान करने वाला, शंकर सब्ध और बाग में प्रयोग हुआ, शंकर सब्ध का रत होता है रच्छा करने वाला या ज्ञान करने वाला, तो रुद्र सब् व्यों आफ शहएं कि योगने को आफड़ किलुने की श क्ति रखने वाला यावने के उन्य का और रहत इसलिएर से को जीतवता को कहा जाएक रुलने का पआव रखते हैं को इसा को बन धुझीया मने ना कि जीज देवता को कहा जाएक कि में जहां सपी्यगाओ अहां तो शेव को वैतिक काल में रुद्र कहा गया महारुद्र कहा गया कि यह मुरितात्माओं के देवता हैं और अच्छा भी कहा गया तो दोनों बाते चलती रहें सावन में खेती होती है और उपद होती हैं और उनको कहा गया कि विजली के भी देवता हैं किरा जी आख तब्भसाली को माता था कभी आदमी को माताए treaty दीरे दीरे जब किसी बलशाली से शासन आपको बचा नहीं सकेगा, तब शासन के पास नहीं नहीं जाएगा, बलशाली के पास नहीं जाएगा, कोई आदमी बहुत बदमार से उससे आपको कोई बचा ही नहीं पा रहा है, तो अंत में रहना है तब तो पढ़ापाती करना ही ह दीरे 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 शिव की सामन में पुजा शुरू ही कभी कुछ मंशा से कभी कुछ मंशा से ये देवता धीरे धीरे लोगों के बीच में कल्यान खाडी देवता के रूप में प्रमानित होने लगा सामन में शिव की पूजा की करम परा हर्याली और खेती और वारिश के चलत कि वाखी तीन सौ दिन मिसे कोई मलब है कि इस पूजा कोई है क्या- albums अब प्रूजा करते हैं सालों करें और पूजा की तकनीक पूजा की प्रक्रिया और आपको मालूम है तब न करें इगा हम हम लोगों को तो प्रक्रिया माल से हमलों को सभाव से जगत करका करें हम लोगों पूद पर मारों को भेजा यह Produ trust. हभाग करें नियुकर शुब की लिए जयगत करकें हमारा का स्वाव हो है तो 어ुनरी आपकी तो जो सोभा होगा उसमें नहीं हमारी आपकी ट्रेश्चर लेते हैं जो हमरा नेचर गरू करेंगे तो धाति का सुख फाने का थोड़ा बहुत सबको प्रशिक्षण है क्योंकि हमारा आपका सभाव है धाति का सुख गल है कि दिश्वर के पास पीनुग जाते हैं देवता दर्टी के संधार के लिए लेकिन या उससे कैसे लें इस प्रक्रिया का उभ्यास घंवार्टारों के डूनिया अब लाशन के संका सुख आप इसा जब जिसको जपा नहीं जाए अब ही सवाल एक रखा रहा है अजब कमाई तो जब जैसा जब जिसको जबा नहीं जाए यह मंत्र क्यों आए इस इस्तितीर ही है कैसे चली कभी सुचा कि मंतरू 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 मंतानू हीसा आया कहा से कियो आया है फिर आदेपा जब क्यों आ गया उसके पहले जब क्यों आ गया देखिए हमने कहा ना कि हमारा आपका सभाव है संसार का सुख को कोई हमारे आपके संसार के सुख को छीनता है रहना चाहते हैं नहीं रहने देता है अच्छा खाते हैं बीमार में जाते हैं जाते हैं सब्सक्राइब इधर में ऐसा होगे आयट जबस यानि हम आप शासित हैं कोई हम आप आपको आप शासन कर रहा है वैसे हिश्वर्षप का अर्थी होता है जो नियंत्रग है जो रूलर है जो शासक्राइब तो आदमी ने सोचा कि जाना कुछों करते हैं फॉर्ष जाते हैं फूरी पूजी लगाते हैं फूजी दूप जाती है बाप को इतना चाहता मर गया घर वाले इतने प्रिये थे मेरे या कोई मेरा भूत प्रिये था अभी उसको राना आज आदे स्यर्ट के लिए दे लिए देवताओं का कि पूजा शरू कि ईश्वत की ऊपासना शरू कि अपने लाब केलिए पहले कहा कि भागों की पूजा शरू की इंद्र आहें वरोन आधे एक्मीयी पूजा शुरू से बहुत हैं वह बहुत को ने संसार के लिए पूजा शुरू की मंत्रों को पाया जांट दोनों के संसार के लिए मंत्र मिले जो लोग संसार का सुख़ाते उसमें कुछ लोग थे जो संसाथ के सुख को भोगने के लिए उस रहस्य को जानना चाहते थे कि रहेंगे तब नो भोगेंगे भवान फूत्य के साथ पी सुना एक ऐसा ही हुआ मर गया हमें बर गाएंगे क्या है कि साथी ने का हां जाता कदाय सच्छा ही नहीं हो कि हमें बर गाएंगे क्या तो पूछा कम मरेंगे साथी ने का है कि किसी को नहीं मौर का जिए तो अब जाएंगे कोई काम करते रहा बीचे मोर जाया तो अब भरी पराग चलब पर मौद को ही खोशते ही बुद्धी निकल गया घख से साथ साल बहार रहा नहीं उसका बहार ही रहा गया कि कुछ लोगरी से प्याएं कुछ रिशलोगे चाहा जिए भगोमान को बेर धर्न को पाने और तीन तरह के प्रयास तीन तरह के कोसी से हुई इह एक धर्टिका सुक्ति आंगे डूसरा इंश्वर को जानेंगे तीसरा दुन्लू लेंगे इसक्णूसा ओंगेस अब प्रक्रिया में मंद्र पकड़ पकड़े ज़िए शाव्त को बड़ी ताकत होती है शाव्त तनमात्रा आकाश्त तर्की जो सूक्षुन तर्को माना जाता है विशे नहीं